हेलो एवरीवन वेलकम अगें टू लंवरी देतीमन आर्पीएसी की तरफ से पर्मानेट विकैंसी आई है जहां पर पद जो है वो इस्थाई रहने वाले हैं विग्यापन 21 जुलाई को आ गया था विस्तरित रूप से और आवेदन जो है वो 26 जुलाई से स्टार्ट होने वा होगा आयू यहां 21 से 40 वर्स है आरक्षन जो है यहां पर उम्र में जो है वो बिल्कुल दिया गया है तो राजिस्थान लोग से वा आयू अजमेर से जो है विस्तरित विग्यापन जारी हुआ है आप सभी जानते हो इसकी जो मेन वेबसाइड है rpsc.rajistan.gov.in आप लोग पदों के खोज एवम उत्खनन अधिकारी और संग्रहाद द्यक्षे ठीक है यहां पर जो है क्वालिफिकेशन जो है वो क्या मांगी गई है तो अगर मैं आप लोगों को बताऊं क्वालिफिकेशन जो है यहां खोज एवम उत्खनन अधिकारी के लिए master degree मांगी गई है history म आपको यहां पर दूसरा जो है संग्रहाद द्यक्षे के लिए जो यहां पर क्वालिफिकेशन है तो 55% marks के साथ जो है वो master degree ठीक है second division with at least यहां हो सकता है 55% at least चाहिए ही master degree in ancient or medieval Indian history या फिर MA misology में यहां पर demand की गई है इन्होंने काये कि with one subject history यानि history जो है वो आप लोग ग्रेजुएशन में भी आप लोगों के पढ़ी होनी चाहिए संग्राध द्यक्ष के लिए तभी आप लोग जो हम वो apply कर पाऊगे ठीक है MA degree भी आपने की हो साथ में जो है education qualification पूरी कर रहा है तो last year का जो student है चाहिए वो परिक्षा में सामिल होने वाला है ठीक है तो वह भी यहां पर apply कर सकता है लेकिन एक सर्त है कि उसे आयोग द्वारा आयोजित लिखित परिक्षा से पहले sectionic एहरता यानि जो qualification है वह पूरी करने का सबूत देना होगा आपकी government salary मिलेगी level 14 के तहर ठीक है grade पे जो है वो 500 रोपे मिलेगा इसके बाद जो है यहाँ पर जो दूसरी जो वेकैंसी है आपकी संग्रहाद देक्षकी तो वहाँ पर आपको 48 रोपे जो है वो grade पे मिलेगा आयो सीमा जो है नियूंतम 21 वर्स है और अधिकतम जो है वो 40 वर्स जो है रखी गई है आयो सीमा में चूट भी है जैसे कि राजिस्तान राज्य के SCST पिश्रावर्ग आर्तिक रूप से कमजोर वर्ग के जो पुरुस है पुरुस को यहाँ पर जो है मिल रही है पान साल की चूट वहीं पर सामान्य वर्ग की महला जो है उसको भी पान साल की एलिजीबल रहती है विद्वा और विचछिन विवहा जो महला है तो उनके लिए कोई भी यहाँ पर एस लिमिट नहीं है यानि कี कोई भी उमर है आप लोगों की तो आप लोग यहाँ पर फिल कर पाओगे फॉर्म यहाँ पर जो जरूरी चीज़े हैं वो मैं यहाँ पर जरूर आप लोगों को बताऊंगी कि पद जो है यहाँ पर इस्थाई है ओनलाइन एप्लिकेशन आप लोगों को करना है यहाँ पर खोज एवम उत्खनन अधिकारी के जो है वो एक पद है ठीके और जो नोपद है वो है भी आप लोगों की जो है कैटेगरी वाई जो है वो बटे हुए हैं यहाँ पर जो एक कमेंट आया था एक student का कि एक student है वो दिव्यांग जन है तो दिव्यांग जन के बारे में जो भी लाइन होती advertisement में तो वो मैं miss कर देती हूँ नहीं बताती हूँ लेकिन आगे से मैं ध्यान रखूंगी और मैं जरूर सारी चीज़ें बताऊंगी राजिस्नान राजिके पिष्टा वर्ग अति पिष्टा वर्ग और आर्थिक रूप से जो भी आरक्षन है जिस भी category को अगर वो उपलब्द नहीं होगा तो उसे सामानने प्रक्रिया द्वारा भरा जाएगा यानि जनरल कैटेगरी के द्वारा उसको भर दिया जाएगा राजिस्नान दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम 2018 के अनुषार जहां किसी भरती वर्ष में कोई रिक्त उप्यूक्त बेंच मार्क निसक्त जन की अनुपलब्दता के कारण या किसी अन्य कारण से भरी नहीं जा सकी हो तो ऐसी रिक्ती आगामी भरती वर्ष में अग्रेशित की जाएगी तो यहां दिव्यांग जन अधिकार अधिकार अधिनियम के अंतरगत ये लाइन लिखी गई है अन्य राज्य के आवेदिकों को उक्त लाग देर नहीं होने के करण उन्हें सामाने वर्ग के अंतरगत ही आवेदन करना होगा तो अन्य राज के जो candidate है उनको यहाँ पर erection का कोई लाब नहीं मिलेगा, general category में ही count होंगे Next यहाँ पर तो यहाँ पर बिल्कुल एक line जो है वो मैंने यहाँ पर highlight कर दी है राजिस्थान दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम 2018 के अनसार जो निसक्त जन व्यक्तियों के लिए उपर उल लिखित उपरी आई उसे में 5 वर्स की छूट दे होगी यानि 45 वर्स तक के स्टूडेंट यहाँ पर apply कर सकेंगे दिव्यांग जन अधिकार अधिकार अधिनियम 2018 के अंतरगत चैन परक्रिया जो है वो कैसे होगी तो आपका यहाँ पर लिखित परिक्षा होगी यहाँ पर परिक्षा का जो महा है नमबर रहने वाला है ठीक है अब नमबर महा में परिक्षा होगी एन्होंने बिलकुल के लिख दिया है 26 जुलाई 2023 से स्टार्ट हो गए हैं और 25 अगस्त तक जो हम चलेंगे यह जो है RPSC की जो है वो मेन वेबसाइट है मैंने आपको बताया RPSC.Rajistan.Government.in Google पर आप सर्च करोगे यह पेज आपके पास जो है वो ओपन हो जाएगा यहां पर जो है Important Link में आप देख सकते हो Recruitment Advertisement इस पर आपको जो है वो क्लिक करना है जैसे ही आपने इस पर क्लिक किया तो आपके सामने जो है यह Detail Advertisement आ गई ठीक है और इसमें जो है जो दो नंबर पेज है 6 नंबर की पीडियो फाइल में जो दो नंबर पेज है उसमें आवेधन की पूरी process जो है वो लिखी हुई है इसको आप दिहान से जो है वो पढ़ेंगे और उसके बाद जो है वो application करेंगे बाकी चीज़े भी आप detail में जरूर पढ़िएगा क्योंकि आप लोगों को ही आवेधन करना है कोई भी mistake नहीं रहनी चाहिए क्योंकि जब मैं आप लोगों को advertisement पढ़कर सुनाती हूँ तो मोटी-मोटी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ यहाँ पर जो है आपको लोगों की fees जो लगेगी वो है कितनी लगने वाली है और दिव्यांग जन तो दिव्यांग जन जो student है उनके 400 रुपए यहाँ पर लगेंगे 1500 marks आपके 1500 question जो है यहाँ पर पूछे जाएंगे ढ़ाई घंटे का जो है वो आप लोगों को समय मिलेगा तो यह सारी चीज़े मैंने आप लोगों को detail में बता दी सक्षम प्रादिकारी द्वारा निर्धारित प्रारूप में जारी income and assess certificate जो है आप लोगों को यहाँ प्रस्तूत करना होगा बागी मुझे जितना भी जो है वो important लगा वो मैंने आप लोगों को बता दिया लास्ट वाले पेज पर अनुव प्रामाण पत्र का प्रारूप भी है ठीक है क्योंकि वहाँ पर लिखा गया है अगर आपके पास कोई experience है तो आप लोग जो है experience का जो certificate है वह भी लगाए तो यह last में जो है वो application form जो है इसका अनुव प्रामाण पत्र का जो प्रारूप है अब है दिया हुआ है यदि आप interested है आपकी qualification जो है यहाँ पर match करती है तो आप लोग जरूर जो है यहाँ पर apply करें ठीक है बहुत अच्छी जो है वो post है यहाँ पर पद जो है वो बिलकुल स्थाई है और यहा लिखा गया है कि पदों की जो संक्या है उसे आगे जो है वो